आजादी का Amrit Mahotsav.
आजादी का सफर आकाशवाणी के संग। भारत का शानदार स्वाधीनता संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। आकाशवाणी आपके लिए रोजाना ला रही है इस शानदार संघर्ष की झलक।
आज हम बात कर रहे हैं स्वाधीनता सेनानी और सशक्त राजनेता लोकनायक Jayaprakash Narayan की। उनका जन्म 11 अक्टूबर 1902 को हुआ था। वो जेपी के नाम से लोकप्रिय थे। जेपी ने भूदान और ग्रामदान जैसे समाज सुधार आंदोलन के लिए अहिंसक तरीका अपनाया। उन्होंने 1975 से 1977 के दौरान आपातकाल में लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा के लिए भी अहिंसा का रास्ता चुना और संपूर्ण क्रांति का नारा दिया।
वोट ले ले और उसको हम कह दें कि बस ये जनता की हुकूमत बन गई, लोगों की आज़ादी न हो। इसको सिविल लिबर्टीज कहते हैं, शहरी आज़ादियां, वो लोगों की न हो तो चाहे बेसिक डेमोक्रेसी कह लीजिए, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी कह लीजिए, सोशल डेमोक्रेसी कह लीजिए, पीपुल्स डेमोक्रेसी, वो सब नाम है।
स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान Jayaprakash Narayan अहिंसा की विचारधारा पर विश्वास नहीं करते थे। उन्होंने स्वाधीनता आंदोलन के लिए क्रांति का अलग रास्ता चुना और आजाद दस्ता बनाया, जो स्वाधीनता आंदोलन के लिए क्रांतिकारियों का एक समूह था। उनका मानना था कि हिंसा और अहिंसा पर चर्चा बेमानी है और स्वाधीनता आंदोलन के लिए दोनों तरीके अच्छे हैं। हालांकि बाद में वे पक्के गांधीवादी बन गए और समाज सुधार के उद्देश्य से अहिंसक क्रांति के लिए जीवन समर्पित कर दिया, जिसे वे सर्वोदय आंदोलन कहते थे।
गांधीवादी विचारधारा पर आधारित Jayaprakash Narayan के कार्यों ने सिद्ध किया कि गांधीवादी दर्शन वर्तमान संदर्भ में भी प्रासंगिक है। राष्ट्र के प्रति अटूट प्रेम और समर्पण के लिए जेपी को नमन।
आज स्वाधीनता सेनानी और आजाद हिंद फौज के कैप्टन Abbas Ali की पुण्यतिथि है। उनका निधन 11 अक्टूबर 2014 को हुआ था। Abbas Ali का जन्म उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले के खुर्जा में 3 जनवरी 1920 को हुआ था। वे स्वाधीनता सेनानियों के परिवार से थे। उनके दादा रुस्तम अली खान को अठारह में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले में फांसी दी गई थी।
जब 23 मार्च 1931 को शहीद आजम भगत सिंह को फांसी हुई तो Abbas Ali केवल 11 वर्ष के थे, लेकिन वो विरोध प्रदर्शन में शामिल हुए। Abbas Ali नौजवान भारत सभा में शामिल हो गए, जिसकी स्थापना भगत सिंह और उनके साथियों ने की थी। बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में पढ़ाई के दौरान वो ऑल इंडिया स्टूडेंट्स फेडरेशन के सदस्य बने। उन्नीस में वो विद्रोह के इरादे के साथ ब्रिटिश इंडियन आर्मी में भर्ती हो गए।
1945 में जब सुभाष चंद्र बोस ने आज़ादी का बिगुल बजाया तो Abbas Ali ने ब्रिटिश सेना छोड़ दी और आज़ाद हिंद फौज में शामिल हो गए। बाद में उन्होंने अराकान यानी म्यांमा के वर्तमान प्रांत रखाइन में ब्रिटिश सेना के साथ लड़ाई लड़ी। लेकिन जब जापानियों ने मित्र देशों की सेना के समक्ष समर्पण कर दिया तो Abbas Ali के साथ आज़ाद हिंद फौज के साठ हजार सैनिकों को गिरफ्तार कर लिया गया।
Abbas Ali को उनके तीन साथियों के साथ मुल्तान के किले में रखा गया। उन पर मुकदमा चला, कोर्ट मार्शल किया गया और 1946 में फांसी की सजा सुनाई गई। लेकिन 1947 में स्वतंत्रता के बाद रिहा कर दिया गया। वो राजनीतिक रूप से सक्रिय हो गए। कैप्टन Abbas Ali ने एक साक्षात्कार में सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व को याद करते हुए कहा था,
सात वर्ष पहले कैप्टन Abbas Ali का निधन हो गया, लेकिन मातृभूमि के लिए उनका प्रेम आने वाली पीढ़ियों को प्रेरित करता रहेगा। महान राष्ट्रप्रेमी कैप्टन Abbas Ali को नमन।
आज बस इतना ही। आजादी का सफर आकाशवाणी के संग। कल फिर मिलेंगे नई कड़ी के साथ।